हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो भाई स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे चैनल पर। तो आज मैं आपको एक भाई की मोटिवेशनल स्टोरी सुनाने वाला हूँ जो आपके बहुत काम आएगी। उन्होंने अपना दस साल virya nash किया था, दस साल, जो कि कम नहीं होते, बहुत ज़्यादा होते हैं। दस साल बहुत होते हैं। सोचो ऐसे में उनकी क्या हालत होगी। तो उनकी हालत बहुत ज़्यादा बुरी थी। virya nash उन्होंने अपना बहुत किया था। तो अचानक से उन्होंने हमारे वीडियोस देखे ब्रह्मचर्य पालन के। उन्होंने वीडियोस देखे और जो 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 जैसे जैसे बताया था वही फॉलो उन्होंने किया। आज उनको चार महीने हो चुके हैं अपना virya nash नहीं करते हुए, अपने वीर्य को बचाते हुए। तो ये मोटिवेशनल स्टोरी कैसे है यह सुन लो भाई। उनके लिए ये सब बिल्कुल आसान नहीं था, उनको भी बहुत सारी प्रॉब्लम आई, क्योंकि देखो यार दस साल कम नहीं होते, बहुत होते हैं virya nash के। तो ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी थी। वीडियो देखे हमारे, ब्रह्मचर्य पालन शुरू किया। जब उन्होंने ये प्रोसेस शुरू किया तो उनको बहुत सारी दिक्कतें आई। वो कहते हैं कि बीस से पच्चीस दिन मैं काबू कर लिया करता था खुद पर, और उसके बाद फिर अपना virya nash कर देता था, रिलैप्स कर देता था बीस से पच्चीस दिन कर करके। और ऐसा उनके साथ तीन या चार बार हुआ। ये होता है, जब आप भी ये फॉलो करोगे तो आपके साथ भी होगा, क्योंकि ये जो एडिक्शन है ना मास्टरबेट का, virya nash का, ये बहुत पुराना हो चुका है। तो इसमें आपको दिक्कत आएगी, इसे छोड़ने में आपको दिक्कतें आएंगी आएंगी, बस आपको घबराना नहीं है। अगर बार बार आप रिलैप्स कर दे रहे हो तो फिर कोशिश करो, हार मत मानो। कहने का मतलब यह है, हार मत मानो। अगर उत्तेजित होकर फिर से virya nash कर देते हो, अपना रिलैप्स कर देते हो, आप अपना virya nash कर रहे हो, तो हार मत मानो। हार मान जाओगे सब खत्म हो जाएगा, बस हार नहीं माननी है। और इन्होंने, इन भाई ने भी यही किया, इन्होंने इन्होंने हार नहीं मानी। तीन चार बार इन्होंने रिलैप्स कर दिया। बीस से पच्चीस दिन में ऐसा ये कर देते थे, पर बीस से पच्चीस दिन पंद्रह दिन ये रोक लेते थे। ये देखो सबसे बड़ी बात है, रोकना अपने आप को, अपने आप को रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन्होंने ऐसा बार बार किया और एक दिन ये कामयाब हो गए। तो आपको भी भाई घबराना नहीं है, आपको भी यही करना है। अगर बार बार रिलैप्स कर देते हो तो फिर कोशिश करनी है, फिर कोशिश करनी है, हार नहीं माननी है, खुद को समझाना है और फिर शुरू कर देना है। देखना आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। और इन भाई के साथ भी यही हुआ, तीन से चार बार रिलैप्स कर दिया, पर इन्होंने पांचवी बार जब कोशिश करी तो ये कामयाब हो गए, क्योंकि ये तंग आ गए थे बहुत ज़्यादा इस सब से, बहुत ज़्यादा, बहुत दुखी हो चुके थे। जब आप बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हो ना किसी चीज़ से, तो आप उससे पीछा छुड़ाने के लिए वो सब कुछ करते हो जो ज़रूरी है। और इन भाई ने भी यही कहा, यही करा, ब्रह्मचर्य पालन किया, शुरू किया प्रोसेस सारा, नाकामयाबी मिली इनको, क्योंकि हर काम में फेलियर आपको ज़रूर मिलते हैं, हर अच्छे काम में, या चाहे वो कामयाबी हो आपकी किसी मकसद में, आपको फेलियर ज़रूर मिलते हैं। पर फेलियर ही सब कुछ होता है भाई, उसी समय सीखना चाहिए और फिर कोशिश करनी चाहिए। इन्होंने भी यही करा और आज चार महीने इनको हो चुके हैं ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए, और आज इनकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा बेहतर हो चुकी है, बहुत ज़्यादा, बहुत खुश हैं। और चार महीने में इनको बहुत सारे बेनिफिट्स मिले हैं, इनका फेस ग्लो हो चुका है। जो भी बेनिफिट्स मैंने बताए हैं इनको वो सब मिले हैं सिर्फ चार महीने में। अभी तो सिर्फ चार ही महीने हुए हैं, सोचो जब ये एक साल पूरा कर लेंगे तब क्या-क्या होगा इनके साथ, बहुत कुछ होगा। तो भाई यही थी इनकी स्टोरी, मोटिवेशनल स्टोरी थी जो आपके बहुत काम आएगी। आपको भी बस यही करना है, घबराना नहीं है भाई। घबरा जाओगे, हार मान जाओगे तो सब ख़त्म, कुछ नहीं बचने वाला। घबराना नहीं है, बस लगे रहना है। नाकामयाबी मिल रही है कोई बात नहीं, फिर कोशिश करो। कहने का मतलब ये है, फिर कोशिश करो, फिर लग जाओ, देखना कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो भाई कोशिश करते रहो, हार मत मानो, अपना virya nash मत करो। ये हमारी मर्दानगी है, ये हमारे लिए सब कुछ है। इसका बचाव करो और ज़िंदगी में बेनिफिट्स और कामयाबी हासिल करो। बस हार मत मानो, देखना आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो भाई यही थी इनकी मोटिवेशनल स्टोरी जो मैंने आपको बताई। तो सीखो इनसे कुछ, इससे इनसे आपको सीखना चाहिए। तो भाई अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो भाई लाइक करो इस वीडियो को, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को, और भाई चैनल पर नए आए हो तो भाई Subscribe करना मत भूलना, और जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दो ताकि मेरे जो भी वीडियो अपलोड हो वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और भाई किसी और टॉपिक पर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो comment में बताओ, मैं उस टॉपिक पर वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं अगली बार, धन्यवाद।